Hello Friends, My Name is Dr. Radhimishra आज हम बात करेंगे कि Age के According आपका वजन कितना होना चाहिए WHO ने कुछ ऐसे पैमाने फिक्स करके रखे हैं कि आपकी Age जितनी है तो आपका एक Standard वजन कितना होना चाहिए तो आएए शुरू करते हैं वजन को लेकर बहुत जादा लोग Confuse रहते हैं कि हमारा वजन सही है कि नहीं है हम Over Weighted तो नहीं है या Under Weighted तो नहीं है इसके लिए आपको WHO के According जो पैमाने दिये गए हैं उसको आप एक बार Follow कर सकते हैं नवजाज शिशु का बेट 3 kg से 3.5 kg तक सही माना जाता है नवजाज बेट मंध के जो बच्चे होते हैं उनमें जो बॉइस होते हैं उनका वजन 7.2 kg सही माना जाता है और जो गर्स होती है उनका वजन 6.4 kg सही माना जाता है 9 से 1 साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें लड़कों का वजन 10 केजी और लड़कों का वजन 9.5 केजी सही माना जाता है दो साल से पांस साल तक के बच्चों का जो सही वजन माना जाता है वो है लड़कों में 12.5 kg से 18.7 kg तक और गर्ल्स में 11.7 kg से 15.8 kg तक सही माना जाता है उसे में लड़कों का जो वजन होता है वो 18.7 kg सही माना जाता है नौ साल से बारा साल तक के जो बच्चे होते हैं उनमें लड़कों का सही वजन 28.7 kg से 32.7 kg सही माना जाता है 12-14 साल के जो हैल्दी बच्चे होते हैं उनमें लड़कों में सही वजन 35-38 kg होता है और लड़कों में सही वजन 33-37 kg सही माना जाता है 15-20 साल तक की जो healthy बच्चे होते हैं उनमें लड़कों में सही वजन 40 केजी से 50 केजी तक माना जाता है और लड़कियों का सही वजन 42 केजी से 46 केजी तक माना जाता है 31 से 40 साल की उमर के जो पुरुश होते हैं उनका सही वजन 70 से 75 केजी माना जाता है और जो महिलाएं होती हैं उनका 60 से 70 केजी सही माना जाता है आई होग एज के अकॉर्डिंग आपका वजन कितना होना चाहिए इसकी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी हाला कि ये जो पैमाना है ये डबलू एचो के अकॉर्डिंग है और स्वास्त के हिसाब से ये पैमाना उपर नीचे हो सकता है बस एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि आप स्वास्त है अगर आप स्वास्त रहते हैं तो आपका वेट थोड़ा उपर नीचे भी है तो उससे जाधा फरक नहीं पड़ता है लेकिन आपको ना तो अंडरवेट होना चाहिए ना ओवरवेट होना चाहिए ये एक WHO के अकॉर्डिंग जो पैमाना है इससे आप अपने वेट को मेजर कर सकते हैं अपने सो आज के लिए सिर्फ इतना I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप इससे लाइक ज़रूर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये इंफोर्मेटिव वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें Thank you for watching, stay safe, stay healthy